खबर Gujarat के वडोदरा से है, जहाँ पर एक करोड़ रुपए की कीमत के पुराने नोट बरामद हुए हैं। यहाँ के मांजलपुर इलाके में पुलिस ने पुराने नोटों के साथ चार लोगों को भी गिरफ्तार किया है। इनके पास से पुराने वाले 500 रुपए की चौदह हजार सात सौ अट्ठावन नोट और एक हजार रुपए के छब्बीस हजार अट्ठारह नोट पकड़े गए हैं। पुलिस ने फर्जी ग्राहक भेजकर दरअसल इस गैंग को पकड़ा है और ये बताया जा रहा है कि नोट की ये पूरी खेप सूरत से आई थी। मुख्य आरोपी किरीट गांधी है और वो मांजलपुर में ऑटो गैराज चलाता है। तो Gujarat में एक करोड़ के ये पुराने नोट बरामद हुए हैं और बताया ये जा रहा है कि ये लोग कमीशन लेकर पुराने नोट बदला करते थे। ये पूरा गोरख धंधा काफी वक्त से चल रहा था।
हमने कुल चार एक्यूज को गिरफ्तार किया हुआ है। एक ट्रैप का आयोजन टीम पीसीबी ने किया हुआ था और उस ट्रैप के आयोजन के अनुसार चार एक्यूज को गिरफ्तार किया है। उनके पास से निन्यानवे लाख सत्तानवे हज़ार की पाँच सौ रुपये की और एक हज़ार रुपये की नोट बरामद हुई है और फर्दर इन्वेस्टिगेशन जारी है। अभी प्राथमिक जो प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन के तौर पर अभी कहा जाए तो सूरत से सभी नोट्स आए हुए हैं।
और पुलिस ने अब चार लोगों को इस मामले में गिरफ्तार किया है।
ये है ABP News आपको रखे आगे।